अलो दोस्तों वेलकम टो पी डबलू अली आईएस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस हफते की हमारे इंपोर्टन स्पीसीज के बारे में जिनके हम फीचर्स भी जानेंगे क्यों वो न्यूज में थी और एक बड़ी इंपोर्टन कि उन स्पीसीज के साथ में कुछ ज स्पीसीज के फीचर्स दे करके पूछा जाता है कि हाँ यह नॉक्टर्नल है डायर्नल है इसका यह हैबिट है वह हैबिट है आप आइडेंटिफाई करो ऑप्शन में से टिक लगाओ तो वह सारी चीजें हमें जानना जरूरी है तो इसी चीज को इंशॉर करते हुए आप देखोगे कि हम weekly basis पर हर Friday को यह weekly analysis लेकर क्या आता है जिसमें हमारे पास में जो भी important recently या weekly तीन से चार species जो हमें दिखाई देती है उनके बारे में हम discussion किया करते हैं ठीकर इससे क्या होता है आपको एक बढ़िया जिस्ट मिल जाता है तीन चार चार species थोड़ा थोड़ा करत है कोई जरूरी नहीं है सीधा वह question हमारे काम में आ जाए या question को solve करने में वह knowledge हमारा काम आ जाए बट उस knowledge का यूज करके आप वहाँ पर decision ले सकते हो कि हाँ यह मैंने पढ़ा था की नहीं पढ़ा था तो वह चीज हमें यहाँ पर ध्यान रख लिए ठीक है तो चलिए start कर सकते हो गया दूसा यह जो plant species discover होई है इसका नाम रखा गया है इसका नाम रखा गया है आपर आप देख सकते हो stellaria m Михalinto की है ठीक है stellaria m मेकलिन टोकिया ये नाम किसके पीछे रखा गया है तो 1983 में जंपिंग जीन की डिसकवरी के लिए बारबरा मेकलिन टॉक ठीक है इन कोब नोबिल प्राइस दिया गया था उस नोबिल प्राइस विनर इंडिवीजुल के नाम पर ही इस पर्टिकलर प्लांट स्पीसी का नाम र रखा गया है मेकलिन टॉक किया ये आप ध्यान रखनोंगे बारबरा मेकलिन टॉक नाम से नॉबल लॉर्यट है 1983 में उनको जंपिंग जीन की डिसकवरी के नाम से डिसकवरी के बिहाफ पर उनको वो नॉबल ट्राइस दिया गया था ठीक है इस पर्टिकलर प्लांट की स्मॉल प्लांट है तो पत्या भी छोटी होंगी स्मॉल हर ठीक है और दूसरा इसकी लीव जा पत्या बहुत छोटी है फ्लावर्स फूल भी बहुत छोटे है और फूल की स्ट्रक्चर में पांच तो सेपल दिखेंगे और पांच ही आपको वाइट पैटल्स देखने को मिल पत्या वह इसको नुकसान किस चीज़ का है तो सीधी बात है जब हम नई स्पीसी के बारे में पता होना चाहिए कि मिलती कहा है किस तरीकी कि स्ट्रक्चर क्या उनके लिए रिस्क है वह सारे फैक्टर्स हमारे लिए जानने जलूरी है तो इनको खत्रा सबसे ज्यादा होता है कि हैवी ग्रेजिंग इनको सबसे ज़्यादा खत्रा है क्योंकि अब हर्ब है तो घास फूसे कोई चर जाएगा जो भी हर्भी वारस है तो एक तो यह प्रॉब्लम है दूसरा एलिफेंट पॉपुलेशन जहां पर जादा होती है तो एलिफेंट जब चलते है न तो उनक सिंगु वाला यह हिरंड ठीक है नाम से पता पढ़ रहा चौसिंगा जिसको बोला करता है न्यूज में क्यों है पहले तो वह देखते हैं होता क्या है मद्यप्रदेश का जो सागर डिस्टिक्ट है वहाँ पर नौरा देही सैंचुरी जिसका आजकल नाम क्या कर दिया गया है विरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व वहाँ पर एक फोर होंड मतलब इस चौसिंगा एंटिलॉप की फोटो पिक की गई है तो यह अपने आप में बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाता है क्योंकि बहुत मुश्किलों से देखने को मिलता है और दूसरी स लोग अब इसके बारे में और कुछ जाने इसका सा्ग इन्टिफिक नेम तो हमें ध्यान रखनेना है टेट्रा सेरसं आप ओर इर्ल इंट की बात आ रही हैने इसका मतलब हम से एक तो Himalayan foot hills को बिल्कुल भी इग्णोर नहीं कर सकते है Himalayan region को दूसरा जो आपका Deccan वाला region है ठीक है Deccan वाला जो region है उसके north वाले area में मतलब central India या फिर south central India में आपको आराम से देखने को मिल जाएगा यह जो chasing गा है इसकी presence habitat की बात करें तो यह खुले area में रहना पसंद करते हैं जहाँ पर dry और deciduous forest मिल जाएगा इसका मतलब rainfall आपको क्या मिलेगा कम इसके अलावा यह human settlement को avoid करते हैं और जिन areas में कुत्ते होते हैं चाहे वो जंगली हो या फिर domestic हो उन areas को avoid करते हैं वो इनके लिए बहुत बड़ा खत्रा है ठीक है तो यह हमारे लिए जानना जरूरी था four horn antilope के बारे में और यह हमें ध्यान रख लेना है कि विरांग ना दुर्गावती tiger reserve जिसका पुराना नाम नौरा देह century है यह कहां पर है यह आपका मद्यवर्देश में चला गया यह basic चीजे हैं हमें बिल्कुल भी ध्यान मतलब बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है ठीक है चलिए फिर eagle owl अब आप देखो यह उल्लू है पर इसका हंट करने का आप photo से idea लगा सकते हो कितना जादा dangerous हो गाई है हुआ क्या है वो समझते हैं हुआ यह है कि जो महरास्ट्रा न वहाँ पर जो पेंच टाइगर रिजर्व है वहाँ पर पहनी photograph record की गई है eagle owl की वैसे तो यह Indian subcontinent में आराम से मिल जाएगा आपको और यह एक तरीकी के nocturnal होता है उनलू तो nocturnal ही होता है रात को ही निकलता है अपने शिकार पर अपनी life जो है वो रात को ही जीता है इसका scientific name आपको याद रखने ना है वो वो nipalensis ठीक है और इसका दूसरा नाम है यह आपको याद रखने ना है spotted spot-bellied eagle owl भी इसको बोल दिया जाता है अब eagle owl तो नाम आई रहा है इसके नाम में IUCN में यह least concerned category में है और sites में यह appendix second में है इसका मतब ज़्यादा population decline कार वो तो इतना खत्रा नहीं है बट still आप यहाँ पर देख सकते हो कि sites में इसके international trade को regulate करने के लिए अच्छा खासा provision कर रखा है habitat की बात करें तो यह dense evergreen forest में मिलेगा और deciduous forest में मिलेगा तो वो moist वाला इसका मतलब यह हो गया कि इनको आप वहाँ पर पाऊगे जहाँ पर rainfall ठीक ठाक मिल जाए या फिर कोई water body के आसपास में इनके presence आपको मिल जाएगी अच्छा हमने anti-loak की बात अच्छे से नहीं की थी आई UCN की रेड लिस्ट में इसको vulnerable category में डाला हुआ है यह point हमारा बच गया था ध्यान रख लेना ठीक है इगल आउल की बात करें तो यह इंडियन सब कॉंटिनेंट में पूरे में मिलता है और साउथ ही स्टेशन कंट्रीज जो है ठीक है थाइरलेंड वियतनाम मलेशिया इंडोनेशिया इधर में मिल जाता है यह बहुत साइज में बड़ा होता है अधर जो आउल होते हैं उनकी अब करता क्यों अब सीधी बात है रात को जोई आकर के अगर attack करे किसी पर तो यह का जाना वो तने attack कर लिया तो उस आस्पक में गोस्टी अप दो फोरे स्टिया गया इ behalf भाता क्या है-गोल्डव जेकल ठीक है कुत्ते की तरह दिखने वाला जैकलों के लगण वगगा उसको खतम कर देता है आराम से इसके अलावा हेर ठीक है खरगोश टाइप सीवेट बिल्लीगी स्ट्रक्चर का जो एनिमल होता है वो इसके अलावा सिवेरो टाइन यह सारे इनकी साइज छोटी नहीं होती है बट फिर भी इसकी पावर जो है तो बहुत जबरदस्त है एजीली हंट कर लेता ही है आई यू सीएन में तो यह लीस्ट कंसर्ट के टिकरी में और साइट्स में अपेंडिक्स सेकेंड में इसका मतलब यह है कि प्रोटेक्शन तो है बट उतना ज्यादा हेक्टिक वाली नहीं है या फिर इतनी ज्यादा टा इस प्रोजेक्ट नेलगीरी टाहर के चलते है और इसमें क्या हो रहा है जो मुखूर्ती नेस्टल पार्क है ता मिलनाडू का उसमें बढ़िया परफॉर्मेंस हा रही है एकोलोजी की प्रोटेक्शन पॉइंट ऑफ यू से तो चली अच्छी बात है नेलगीरी टाहर के ब फष्ट में इसको दिया हुआ है ये हमें द्यान रख लेना है साथी साथ जो अडूल्ट मेल्स है वह जब बड़े हो जाते है न तो उनकी बैक पर यहां पर आपको ग्रे एक तरिक जचेश हेड दिख जाएगी इसलिए उनको जो एड़ल्ट मेल्स है न उनको सेड्ल बैक और मिलता कहां पर है, मिलने का तो सीधी बात है, ये पहाड़ी वाले एरिया में रहती हैं, और ग्रास लेंड वाले एरिया में जहां पर इनकी खाने के लिए गास मिल जाए, और पर्टिकलर लिदेखो, तो रेन फॉरेस्ट एरिया, इसका मतलब आप जब साधरन वेस्टरन की तरफ जाओगे ना, तो वहाँ पर आपको अच्छी खासी पोपुलेशन इनकी मिल जाएगी इस वाले एरिया में, ठीक है, तो ये आपको धान रख लेना, इसके अलावा नीलगीरी टार की अगर बात करें, तो ये एंडेमिक है नीलगीरी हिल्स के लिए, इसका मतलब य आपको मिल जाएगा, तो ये वाला एरिया आपको मिल जाएगा, त्रेट क्या है इनको वही, नुकसान क्या है, जिसकी वज़े से इसको इंडेंजर के टेगरी में डाला हुआ है, सबसे पहली चीज तो habitat loss, लगातार, population rise होने की वज़े से, आप क्या कर देखते हुआ पर, क लोग जो है, वो livestock को रखने के चकर में आसपास के एरिया को capture करते जले जारे है, दूसरा illegal poaching, illegal hunting हो रही है इनकी, तीसरा, ये population wise देखें तो बहुत छोटी population इनकी आपको देखेगी, और रहते भी बहुत ज़दा isolated है, तो कल को न अगर कोई disease, या किसी भी तरीगी की कोई disaster आ गई ना, फिर पूरी population एकदम से खतम हो सकती है, इस वज़े से भी इनको ज्यादा production देने की ज़रुत है, और climate change तो एक सचाई है ही, क्योंकि mountain region में, पहाडी वाले एरिया में, जैसे जैसे हम height पे जाते हैं, तो temperature variation दिखता है, अब उस temperature variation में खलल डालेगा climate change, तो अब इसको पढ़ लेना, और इसका answer आपको comment box में दे देना है, और जो पिछला हमारा weekly discussion था, उसमें आप से पूछा था मैंने, क्या आप ये बताईए, line tail, macaard, malabar, seaweed और samba deer, ये तीन आपके पास species है, तो आप बताओ, generally कौन से nocturnal है, या फिर sunset के बाद में, जो active होते हैं, व बाद करो ना, तो ये जब शाम डल जाती है न, उस time पर ये active होना start करते हैं, या फिर अंधेरे में अपनी activities को करते हैं, तो answer 2 and 3, तो इसका मतलब answer B चला जाएगा, only 2, ठीक है, तो इस video में इतना ही था, फिर मिलेंगे next अपते, thank you very much.